Welcome to civil services study everyone, welcome back. देखिए, इस टेस्ट में हम फोकस करने वाले हैं कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्नों को। जितने भी प्रश्न इससे बनेंगे, इसमें 40 प्रश्नों को ऐड किया गया है, इंपॉर्टेंट है इस वर्ष में होने वाली परीक्षाओं के लिए, तो अच्छे से इसका रिवीजन करिएगा। दो सेकंड का टाइम मिलेगा, अपना भी सोचना कि आंसर क्या हो सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यूपीएससी सिविल सर्विसेज और यूपीपीएससी की टेस्ट सीरीज़ चल रही है। करंट अफेयर्स हर दिन कराया जा रहा है। सारे वीडियो को अच्छे से देखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जितनी भी टेस्ट सीरीज़ इस चैनल पर चल रही है उन सब की Playlist बना रखी है और उस Playlist का लिंक हर टेस्ट के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। अच्छे से उसका रिवीजन कर डालिए, सारा का सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या रखा है? क्या रखा है कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम? सभी को पता चल गया होगा, इतने महीनों से न्यूज़ में है। तो इसका नाम है कोविड नाइन्टीन। क्या नाम है इसका? कोविड नाइन्टीन। कोविड में यहाँ सी ओ का मतलब है कोरोना और वी आई का मतलब है वायरस, और ये डी है ना डी, इसका मतलब है डिजीज़, और चूँकि 2019 में इसकी पहचान हुई तो 19 होता है, 2019 को शो करता है। क्वेश्चन नंबर टू है, कोरोना वायरस के चलते अंतर्राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसने की है? किसने की है वैश्विक स्तर पर? डब्ल्यू एच ओ ने। किसने की है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने की है। कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? सात अप्रैल 1948 में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, कोरोना वायरस की शुरुआत कहाँ से हुई थी? देखिए, सभी को पता होगा इसका आंसर, ये हुई थी चीन के वुहान से। कहाँ से हुई थी? चीन के वुहान से। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, और वहीं से ये पूरे वैश्विक स्तर की महामारी बन गया। क्वेश्चन नंबर फोर है, कोविड नाइन्टीन में डी का अर्थ क्या है बताइए। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कुछ भी पूछा जा सकता है कि डी का अर्थ बताइए या वी आई का अर्थ बताइए, नाइनटीन का अर्थ बताइए। तो डी का मतलब क्या है यहाँ पर? देखिए, डिवीज़न नहीं है, डिस्कवरी नहीं है, डिस्ट्रॉय नहीं है, डिजीज़ है। क्या है? डिजीज़ मतलब बीमारी, option number B. Question number five है, कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? कोरोना वायरस को महामारी बोल दिया है किसने? हरियाणा की सरकार ने। तो हरियाणा ने महामारी घोषित कर दिया कोरोना को। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किसने कोरोना वायरस के इलाज के लिए 100 बेड की क्षमता वाला एक कोरोना समर्पित अस्पताल बनाया है? किसने बनाया है? यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी करंट अफेयर्स में करा चुका हूँ दो बार। इसका उत्तर है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड आरआईएल ने। 100 बेड की क्षमता है उसमें और सारी सुविधाएँ देगा कोरोना वायरस से संबंधित इलाज करने के लिए। ये मुंबई महाराष्ट्र में बनाया है। इसका आंसर हो जाएगा option number A. Question number seven है, हाल ही में किसने कोरोना वायरस से प्रभावित देशों के लिए 12 बिलियन यूएस डॉलर देने की घोषणा की है? किसने की है? कौन कर सकता है? विश्व बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने 12 billion USD United States dollar, तो वर्ल्ड बैंक ने देने की घोषणा की है कोरोना वायरस प्रभावित देशों के लिए। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में एडीबी ने कोरोना, कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कितने मिलियन यूएसडी यूएस डॉलर देने की घोषणा की है? एडीबी का मतलब क्या है यहाँ पर? एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो क्या है इसका उत्तर? चार मिलियन अमेरिकी डॉलर। कितने? चार मिलियन अमेरिकी डॉलर देने की घोषणा की है US dollar. Question number nine है, हाल ही में बनाए गए सार्क कोविड नाइन्टीन इमरजेंसी फंड के लिए भारत ने कितनी सहायता राशि देने की घोषणा की है? देखिए, जो सार्क के मेंबर हैं उन्होंने कोविड नाइन्टीन एक इमरजेंसी फंड बनाया है, उसमें भारत ने जो राशि दी है वो दी है दस मिलियन अमेरिकी डॉलर। कितने दिए हैं? दस मिलियन अमेरिकी डॉलर। इसका आंसर हो जाएगा option number D. Question number दस है, कोरोना वायरस का अस्थायी रूप से पूरा नाम क्या है? जो टेम्परेरी इसका नाम रखा गया है वो क्या है इसका पूर्ण रूप? जेड कोव नहीं है, आर कोविड नहीं है, आई कोविड नहीं है, यह है एन कोविड नाइन्टीन। एन का मतलब है यहाँ पर नोबेल, सी ओ का मतलब है कोरोना, वी आई का मतलब है वायरस, डी का मतलब है डिजीज़ मतलब बीमारी। 2019 में मिला तो 19। क्वेश्चन नंबर 11 है, सोशल मीडिया पर कोरोना वायरस के बारे में जानकारी देने के लिए इंस्टाग्राम ने कौन सा फीचर लॉन्च किया है? कौन सा फीचर लॉन्च किया है? सभी को पता होगा इंस्टाग्राम क्या है। फेसबुक की तरह सोशल नेटवर्किंग साइट है एक, जिस पे फीड फोटो अपना वीडियो पोस्ट करते हैं और सोशल मीडिया से जुड़ते हैं। तो ये इंस्टाग्राम ने किया है इंस्टाग्राम फीड। इंस्टाग्राम फीड के नाम से जो है लॉन्च किया है इसने सोशल मीडिया पर कोरोना वायरस और उसके संक्रमण से संबंधित जानकारी देने के लिए, उसके बचाव के लिए क्या-क्या किए जाएं, क्या-क्या उसके लक्षण हैं सब। क्वेश्चन नंबर बारह है, कोरोना वायरस के कारण चीन के वुहान शहर के बाद सर्वाधिक मृत्यु कहाँ पर हुई है? देखिए, कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण सबसे ज़्यादा मृत्यु चीन वुहान के बाद कहाँ हुई है? लोम्बार्डी। कहाँ पर हुई है? लोम्बार्डी नॉर्दर्न रीजन है इटली का। किसका? लोम्बार्डी कहाँ पर है? इटली में है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन कोरोना वायरस को रोकने के लिए जागरूकता फैलाने का कार्य कर रहा है? कौन सा कर रहा है? यह है Google. Google option number B. और गूगल के सीईओ कौन है इस समय? Sundar Pichai. Question number four है, हाल ही में पंजाब सरकार ने कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? पंजाब की सरकार ने कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए और उसके संक्रमण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए जो ऐप लॉन्च किया है उसका नाम है कोवा पंजाब। क्या नाम है उसका? Kova Punjab, option number C. Question number fifteen है, इनमें से किसने कोरोना वायरस के संक्रमण से निपटने के लिए विश्व स्वास्थ्य संगठन के सहयोग से Covid nineteen action platform launch किया है? किसने लॉन्च किया है कोविड नाइन्टीन एक्शन प्लेटफॉर्म और किसके साथ मिलकर? विश्व स्वास्थ्य संगठन मतलब डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर विश्व आर्थिक मंच ने ये किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। हाल ही में कोरोना वायरस के चलते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कितने दिन के लॉकडाउन की घोषणा की है? ये प्रश्न आने वाले समय में पूछा जा सकता है। तो देखिए सभी को पता होगा इसका उत्तर, 21 दिन के लॉकडाउन की घोषणा की है पूरे भारत में, जिससे क्या होगा, ताकि जो कोरोना की चेन इंडिया में चल रही है संक्रमण की, वो टूट जाए, इसलिए 21 दिन का लॉकडाउन किया है, ताकि जो भी संक्रमण वाले हैं वो अलग हो जाएं और जो स्वस्थ व्यक्ति हैं वो अलग रहें, एक दूसरे का ये जॉइंट नहीं हो, जिससे कोरोना का संक्रमण जहाँ का है वहीं रुक जाए, इसलिए लॉकडाउन किया गया इक्कीस दिन के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, कोरोना वायरस के प्रकोप के चलते भारत के किस राज्य ने सबसे पहले लॉकडाउन किया था? देखिए एक तरह से कर्फ्यू जो लगाया था सबसे पहले पूरे स्टेट में, वो किया था किसने? पंजाब की सरकार ने ऐसा किया था। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A. Question number eighteen है, कोरोना वायरस के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ये चार स्टेटमेंट है यहाँ पर, इनमें तीन होंगे करेक्ट, एक होगा इनकरेक्ट, उसी को ढूंढना है। यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित हो सकता है। यह वायरस संक्रमित व्यक्ति के कपड़ों से दूसरे व्यक्ति में संचारित हो सकता है। यह वायरस जानवरों से इंसानों में संचारित नहीं हो सकता। उपरोक्त सभी कथन सही हैं। देखिए एक तो गलत है इसमें पक्का, पहला करेक्ट है, यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित हो सकता है, तभी तो इतना फैला है, चीन से, चीन के वुहान से इटली में आ गया, फिर इंडिया में भी आ गया, फिर इंडिया के एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, दूसरे से तीसरे में।
यह वायरस संक्रमित व्यक्ति के कपड़ों से दूसरे व्यक्ति के कपड़ों में संचारित हो सकता है, ये भी करेक्ट है। यह वायरस जानवरों से इंसानों में संचारित नहीं हो सकता, ये गलत है। देखिए चमगादड़ से तो आया ना ये, जो विशेषज्ञ मान रहे हैं चमगादड़ से आया ये, फिर एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में तो फैल रहा है, जूनोटिक तो है ही ना। ऐसा संक्रमण जो जानवरों से इंसानों में जाता है उसको जूनोटिक बोलते हैं। तो कोरोना वायरस एक जूनोटिक संक्रमण है। तो यहाँ जो गलत हो जाएगा वो सी गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जानवरों से इंसानों में संचारित हो सकता है, हो सकता है तो ये गलत है, लेकिन इसका आंसर जो होगा सी ही होगा, क्योंकि ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कोरोना वायरस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? देखिए कोरोना वायरस के जो लक्षण हैं वो क्या हैं? आँख नाक से पानी झड़ना, जो कॉमन कोल्ड के भी हैं, लेकिन इसमें क्या होता है, आँख नाक से पानी झड़ता है, उसके साथ तीव्र ज्वर आता है, और क्या होता है, फेफड़ों में सांस लेने में परेशानी होती है, जिससे लंग्स में सूजन आ जाती है। तो सबसे ज़्यादा जो परेशानी होती है इसमें लंग्स में होती है, मतलब फेफड़ों में, ब्रेन में नहीं, लीवर में नहीं, किडनी में नहीं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, कोरोना वायरस किस भाषा का शब्द है? किस भाषा का शब्द है ये? देखिए ये लैटिन भाषा का शब्द है। किस भाषा भाषा का शब्द है कोरोना वायरस? लैटिन भाषा का शब्द है। चीन में हुआ ऐसा नहीं है कि चीनी हो जाएगा, लैटिन भाषा का शब्द है corona virus. Question number twenty two है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण कोरोना वायरस के संक्रमण, सॉरी फॉर दिस, ये संक्रमण है, कोरोना वायरस के संक्रमण का नहीं है? देखिए सूखी खांसी आना, इसका जो मेन लक्षण है सूखी खांसी आना, आँख नाक से पानी झड़ने के साथ तीव्र ज्वर आना और सांस लेने में परेशानी, ये तीन इसके मेन पॉइंट है। सांस लेने में परेशानी होना बिल्कुल, और ज्वर के साथ आँख और नाक से पानी झड़ना। अब अंतर क्या है कॉमन कोल्ड में और कोरोना के, कोरोना वायरस में? कॉमन कोल्ड में क्या होता है, आपकी आँख और नाक से पानी झड़ता है और जो तीन से चार दिन में खुद ही सही हो जाता है, इन्फ्लुएंजा जिसको बोलते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है, बुखार आता है आपको तीव्र गति से, तीव्र ज्वर आता है, सूखी खांसी आती है और सांस लेने में परेशानी होती है। मुंह में छाले होना इसका लक्षण नहीं है, गलत है D. Question number twenty three है, कोरोना वायरस के मुख्य चार प्रकार कौन-कौन से हैं? और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चुनाव करना है। कोरोना वायरस के चार प्रकार कौन-कौन से हैं? देखिए two two nine E alpha corona virus और N L six three alpha corona virus, H K U one beta corona virus और O C four three beta corona virus, ये चारों के चारों प्रकार हैं कोरोना वायरस के मुख्य। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखने पर कोरोना वायरस की संरचना किसके समान दिखाई पड़ती है? देखिए, सूक्ष्मदर्शी से जब कोरोना वायरस को पहले देखा गया सबसे पहले, तो वो लग रहा था एक क्राउन की तरह, एक मुकुट की तरह। तो देखिए, क्राउन की तरह जो है इसकी संरचना दिखाई पड़ती है। इसका आंसर हो जाएगा option number D. Corona virus के प्रकोप के चलते ग्लोबल इमरजेंसी लागू की है, किसने की है ये? ये की है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, डब्ल्यू एच ओ ने, विश्व स्वास्थ्य संगठन। मुख्यालय कहाँ पर? जेनेवा, स्विट्जरलैंड। और स्थापना कब हुई थी? 1948 में। निम्नलिखित में से किस राष्ट्र ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए टास्क फोर्स का गठन किया है? किसने किया है टास्क फोर्स का गठन? ये हमने ही किया है, इंडिया ने किया है, भारत ने किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Corona virus के प्रकोप के चलते भारत में किस दिन एक दिन के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जनता कर्फ्यू का ऐलान किया था? सभी को पता होगा कब किया था, ये 22 मार्च को किया था। क्वेश्चन नंबर 28 है, कोरोना वायरस यानी कोविड नाइन्टीन के टेस्ट का नाम क्या है? क्या नाम है कोविड नाइन्टीन के टेस्ट का? R T P C R test. क्या नाम है? R T P C R test. क्या फुल फॉर्म है इसका R T P C R test का? Reverse transcription polymerase chain reaction. Reverse transcription polymerase chain reaction, याद रखिए इसको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, कोरोना वायरस के प्रकोप को दुनिया में रास्ता दिखाने वाला चीन का वुहान किस प्रांत में है? किस प्रांत में है? हुबेई प्रांत में है। किस प्रांत में है ये? हुबेई प्रांत में। हेबेई नहीं, हुबेई प्रांत है। चीन के हुबेई प्रांत में है वुहान। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, कोरोना वायरस के संक्रमण के बारे में जागरूक करने के लिए व्हाट्सएप ने भारत में कौन सा फीचर लॉन्च किया है? कौन सा फीचर लॉन्च किया है? व्हाट्सएप ने किया है व्हाट्सएप चैटबॉट। कौन सा किया है? WhatsApp chatbot, option number B. इसमें क्या है ये? जैसे न्यूज़ आपने देख रहे होंगे, कुछ न्यूज़ में उसकी पूरी पीडीएफ जैसी होती है जो डब्ल्यू एच ओ की होती है ऑथेंटिक, और और भी बाकी इधर से उधर न्यूज़ तो चली रही है। तो व्हाट्सअप चैटबॉट जो है उसके संकट के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मतलब क्या किया जाए, इसके बचाव क्या क्या हैं, इसके लक्षण कौन-कौन से होते हैं, ये सब कुछ। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए फेसबुक ने कौन सा फीचर लॉन्च किया है? देखिए इंपॉर्टेंट है, सारी संस्थाएँ अलग-अलग फीचर निकाल रही हैं, कोई कुछ कोई कुछ, कोई सा भी पूछा जा सकता है एग्जाम में। तो फेसबुक ने जो फीचर लॉन्च किया है उसका नाम क्या है? Facebook information centre. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D.
थर्टी टू नंबर का प्रश्न है, कोरोना वायरस के बारे में जागरूक करने के लिए गूगल ने कौन सी नई वेबसाइट शुरू की है? गूगल ने वेबसाइट भी लॉन्च कर दी है इसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए। जागरूकता का मतलब क्या है कि इसके लक्षण क्या हैं, मेन चीज़ है इससे बचाव किस तरह से किया जाए, इसके संचरण को कैसे रोका जाए, इसकी चेन को कैसे तोड़ा जाए, सब कुछ। तो वेबसाइट का नाम है Google dot com slash COVID nineteen, Google dot com slash COVID nineteen, option number B. Question number thirty three है, इस वायरस का नाम कोरोना वायरस कैसे पड़ा? देखिए, मकड़ी जैसा आकार होने के कारण नहीं पड़ा है। कोरोना, कोरोना मतलब क्राउन जैसा स्ट्रक्चर है इसका। जब सबसे पहले इसको सूक्ष्मदर्शी में देखा गया तो मुकुट जैसी संरचना, क्राउन जैसा स्ट्रक्चर, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C. Question number thirty four है, कोरोना वायरस किस बीमारी से संबंधित है? S A R S, M E R S, बताइए इनमें से। S A R S, M E R S इन दोनों से संबंधित है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए यहाँ एस ए आर एस और एम ए आर एस का मतलब क्या, फुल फॉर्म क्या है? एस ए आर एस का मतलब है सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम और एम ई आर एस का मतलब है मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो ये दोनों के दोनों यहाँ पर करेक्ट हैं, इसका आंसर हो जाएगा option number C. Number thirty five है, कोरोना वायरस की पहली बार पहचान कब की गई थी? तो ये 1960 के दशक में इसकी पहचान की गई थी। इसका आंसर हो जाएगा option number D. Question number thirty six है, कोरोना वायरस के मुख्य लक्षण क्या हैं? देखिए मुख्य लक्षण है सांस लेने में तकलीफ होती है, ज्वर आता है और ज्वर के साथ साथ आँख और नाक से पानी झड़ता है, सूखी खांसी होती है बिल्कुल। तो सारे के सारे इसका आंसर हो जाएगा option number D. Question number thirty seven है, कोरोना वायरस के लिए कौन सा वायरस जिम्मेदार है? एच वन एन वन तो देखिए स्वाइन फ्लू का वायरस है, एच फाइव एन वन ये भी नहीं है, ये बर्ड फ्लू का वायरस है। किसका है ये? बर्ड फ्लू का। बहुत पूछते हैं इसको, यूपीएससी तक में पूछ रखा है प्रश्न। S A R S CoV two, severe acute respiratory syndrome CoV two, ये है कोरोना वायरस का वायरस। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? Option number B. अब है question number thirty eight, UNCTAD report के अनुसार भारत कोरोना वायरस के कारण प्रभावित अर्थव्यवस्थाओं में किस स्थान पर है? तो भारत है दसवें स्थान पर। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. बात यहाँ आती है अंकटाड की, तो अंकटाड का फुल फॉर्म क्या है? United Nations Conference on Trade and Development. और कब फंड हुआ था ये? ये फाउंड हुआ था, इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। अगर देखा जाए प्रथम स्थान किसका है तो यूरोपियन यूनियन है, दूसरे स्थान पर यूएस है और तीसरे पर है जापान।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, भारत में सबसे पहले कोरोना संक्रमण के मामले कहाँ देखे गए थे? देखिए, भारत में जो सबसे पहले कोरोना के दो मामले जो उनकी पुष्टि की गई थी, ये केरल में की गई थी। कहाँ पर? केरल में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर ये हर स्टेट में बढ़ने लगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, फोर्टी, भारत में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए सभी पर्यटन वीज़ा कब तक के लिए निलंबित कर दिए गए हैं भारत सरकार के द्वारा? देखिए, ये कर दिए गए हैं पंद्रह अप्रैल तक। पंद्रह अप्रैल तक सभी पर्यटन वीज़ा को हाल फिलहाल के लिए निलंबित कर दिया गया है। अब बाकी चौदह तारीख की शाम को फिर से अनाउंस किया जाएगा कि ये जो लॉकडाउन है ये आगे जारी रखना है या फिर इसको हटाना है। तो देखिए, कुछ फोर्टीन चालीस मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न थे, अच्छे से इनका रिवीजन कर लीजिएगा एक से दो बार, क्योंकि आने वाली परीक्षाओं में आपके पूछे जा सकते हैं। एक से दो तो ज़रूर पूछे जाएंगे और वैसे भी आपको बेसिक जानकारी इन सबकी होनी चाहिए। धन्यवाद। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए, सब्सक्राइब जरूर रखना Civil Services Study चैनल को लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। देखिए, टेलीग्राम चैनल बहुत ज़रूरी है, उसको ज्वाइन ज़रूर कर लेना। लिंक इस टेस्ट के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा।